जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी current affairs की क्लास पर। दोस्तों मैं हूं आप सभी का Raja Gupta और यहां पर मैं आपको प्रधानमंत्री राष्ट्रपति 2024 के इंपॉर्टेंट टॉपिक को पढ़ाने वाला हूं। तो फ्रेंड्स इस टॉपिक को बहुत ध्यान से सुनिएगा। भारत के जितने भी एग्जाम है, अभी आप बिहार टीचिंग एग्जाम देखेंगे, अभी आप यहाँ पे बीपीएससी एग्जाम देखेंगे, राजस्थान में ssc सीजीएल, एमटीएस, यूपीपीसीएस, एमपीपीएससी, सभी जगह आपको एक से दो नंबर के क्वेश्चन यहां से देखने को मिलेंगे। और मैंने जनवरी से लेकर जून तक पूरे छह महीने के इंपॉर्टेंट यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर और President को कवर किया है, जो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आपको प्रोवाइड किया जा रहा है भारत के सभी एग्जाम्स के लिए। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम इसकी थ्योरी पढ़ेंगे और लास्ट में इंपॉर्टेंट 40 क्वेश्चंस का यहाँ पे टेस्ट भी लगाएंगे। तो आप बहुत ध्यान से सुनना, तभी आप टेस्ट में अच्छा स्कोर कर पाओगे। आप मुझे बताना कि आपने 42 क्वेश्चन में कितना स्कोर किया है। तो चलिए फ्रेंड्स बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ब्रिटेन की। आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये ब्रिटेन के नए प्राइम मिनिस्टर अभी बन गए हैं। इनका नाम क्या है? कीर स्टारमर। तो जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं वो यहां पर नीचे देखेंगे और जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं यहां पर देखेंगे। तो हमारा जो कंटेंट है आपको हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में मिल रहा है। तो Keir Starmer has become the new prime minister of Britain. तो ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री बने हैं। अब दोस्तों आपसे पूछा जा सकता है किस पार्टी से बिलोंग करते हैं, तो लेबर पार्टी से बिलोंग करते हैं। किसको हराया है? तो अभी ऋषि सुनक जो कि भारतीय मूल के प्रधानमंत्री थे वो यहां पे हार चुके हैं। इन्होंने अपना रेजिग्नेशन किंग चार्ल्स थ्री को दे दिया है। देखिए वहां पे ब्रिटेन में मोनार्कियल शासन होता है, वहां पे राजा का शासन होता है। तो किंग चार्ल्स तृतीय वहां के राजा हैं और इस प्रकार से आप समझे कि जिस प्रकार से हमारे देश में President होता है उसी प्रकार से इनडायरेक्टली वहां पे किंग चार्ल्स थ्री जो है वो राष्ट्रपति के पद पर हैं और उनको यहाँ पे इस्तीफा सौंप दिया गया है। अब देखिए यहाँ पे टोटल जो सीट्स हैं वो 650 सीट है, यानी यहाँ पर संसद की 650 सीटों पे चुनाव हुआ था और इसमें 412 सीट लेबर पार्टी ने जीती है और भारी बहुमत के साथ 400 पार सीट के साथ यहाँ पे विजेता बने हैं। तो साथियों यहाँ पर आप याद रखिएगा ऋषि सुनक की पार्टी का नाम कंजर्वेटिव पार्टी है, जिन्होंने केवल 119 सीटें यहाँ पे जीती हैं। बहुमत के लिए आंकड़ा चाहिए था 326। फ्रेंड्स यहाँ पर हम हर एक कंट्री के जो President या Prime Minister की बात करेंगे, हम उसकी लोकेशन की भी बात करेंगे, जो वो कंट्री है वो कहाँ पे लोकेटेड है और यहाँ पर उसके कैपिटल्स और करेंसी की भी बात करेंगे। तो यूनाइटेड किंगडम आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, तो ये नॉर्थ अटलांटिक ओशन पर आपको देखने को मिलेगा। यहां पर आपको चार कंट्रीज देखने को मिलेंगी, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, वेल्स और नॉर्दर्न आयरलैंड। तो आपको यहाँ पे चार कंट्रीज देखने को मिल रही हैं और इसकी कैपिटल है यूनाइटेड किंगडम की लंदन और यहाँ के सम्राट है चार्ल्स तृतीय।
सेकेंड इंपॉर्टेंट यहाँ पे हम देख पा रहे हैं, ये है साउथ अफ्रीका के President, इनका नाम है सिरिल रामाफोसा। हमने लेक्चर को इस प्रकार से डिजाइन किया ताकि आपको हर एक चीज रिलेट कर पाए और बहुत ही सुपर एचडी क्वालिटी के साथ आपको वीडियो दिखा रहे हैं। तो देखिए दूसरी बार जो देश के राष्ट्रपति बने हैं वो है सिरिल रामाफोसा। तो साउथ अफ्रीका के ये President बने हैं, सेकेंड टाइम बने हैं। साउथ अफ्रीका की लोकेशन को देखते हैं फ्रेंड्स, तो आप ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट का मैप देख रहे हो और यहां पर आप देखो ऊपर नमीबिया है, यहाँ बोत्सवाना है, यहाँ जिम्बाब्वे, यहाँ पे मोजाम्बिक है, ये साउथ अफ्रीका है। साउथ अफ्रीका की कैपिटल क्या है फ्रेंड्स? साउथ अफ्रीका की कैपिटल तीन कैपिटल है। इसकी एक एग्जीक्यूटिव कैपिटल है जो कि प्रिटोरिया है, एक लेजिस्लेटिव कैपिटल जो कि केपटाउन है और एक जुडिशियल कैपिटल है वो है ब्लोमफोंटेन। ये तीनों कैपिटल आपसे पूछा जा सकता है। इसकी करेंसी है साउथ अफ्रीकन रैंड। चलिए थर्ड यहां पर देखते हैं मैक्सिको की President को, और ये है मैक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति, मैक्सिको की पहली फीमेल President है, इनका नाम है क्लाउडिया शिनबॉम। तो इन्होंने किसको हराया है? तो इन्होंने जोचिटल गैल्वेस को हरा करके इलेक्शन को जीत लिया है। देखिए मैक्सिको कहां पे लोकेटेड है, तो नॉर्थ अमेरिका में आपको मैक्सिको देखने को मिलेगा। यहां पर आप देख पा रहे हैं मैक्सिको, और मैक्सिको की कैपिटल मैक्सिको सिटी है, ऊपर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, यूएसए। देखिए मैक्सिको की कैपिटल क्या है? मैक्सिको सिटी, आप याद रखिएगा। अब चलिए यहां पर फोर्थ इंपॉर्टेंट देखते हैं, वो है आइसलैंड के बारे में हम बात करेंगे। तो आइसलैंड की आप यहाँ पे सेवेंथ President देख रहे हैं, सातवीं राष्ट्रपति देख रहे हैं, इनका नाम है हल्ला टॉमस डॉटर और ये बिजनेस वीमेन है, इन्वेस्टर भी है। और यहाँ पे आइसलैंड की हम बात करें तो आइसलैंड कहाँ पे लोकेटेड है? अभी मैंने आपको यूनाइटेड किंगडम के बारे में बताया था, तो यूनाइटेड किंगडम के ऊपर आपको आइसलैंड देखने को मिलेगा। इसकी कैपिटल आपसे पूछा जा सकता है, इसकी कैपिटल है रेक्जाविक। यहाँ पे जो करेंसी यूज होती है वो है क्रोना, और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर बजर्नी बेनेडिक्टसन है। कौन है? बजर्नी बेनेडिक्टसन। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के बारे में। तो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के नए President आप देख रहे हैं, इनका नाम है फेलिक्स त्शिसेकेदी, और ये वापस से he has won once again the presidential election. और फेलिक्स त्शिसेकेदी ने 73% वोट यहाँ पे प्राप्त किया है। देखिए डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो आपको अफ्रीका में देखने को मिलेगा, आप यहाँ पे अफ्रीका में देख रहे हैं, ये सेंटर में लोकेटेड है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, और इसकी कैपिटल किंशासा है। कॉन्गो फ्रैंक यहाँ की करेंसी है। Prime minister Anatole Collinet Makosso. Next हम बात करेंगे बांग्लादेश की। तो बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर है शेख हसीना। इनके पास एक ऐसा रिकॉर्ड है दुनिया में, एक ऐसी महिला है जो लंबे समय तक प्रधानमंत्री के पद पर रही हैं, लगातार चार बार इन्होंने इलेक्शन को जीता है। And she has become the fifth time Bangladesh prime minister. पांचवी बार बांग्लादेश की प्रधानमंत्री का इन्होंने शपथ लिया है। बांग्लादेश यहां पर आप देख सकते हैं इंडिया के साथ सबसे ज्यादा बाउंड्री शेयर करता है बांग्लादेश, 4096.6 किलोमीटर। और फ्रेंड्स बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? बांग्लादेश की कैपिटल ढाका है और यहाँ की कैपिटल टका है। यहाँ के President है मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू, ये भी आपसे पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं लिथुआनिया की। आप यहां पर देख पा रहे हैं लिथुआनिया के President गीतानास नौसेदा। दोस्तों इन्होंने प्राइम मिनिस्टर को हराया है। प्राइम मिनिस्टर इंग्रिडा सिमोनेटे हैं, इनके खिलाफ इन्होंने इलेक्शन लड़ा था और 75% वोट यहाँ पे प्राप्त किया और दोबारा से इलेक्शन यहाँ पे जीत गए हैं। लिथुआनिया एक बाल्टिक स्टेट है। लिथुआनिया की लोकेशन को देखें आप, इसके ऊपर लटविया है, बेलारूस है, पोलैंड है, रशिया है। लिथुआनिया जो है एक बाल्टिक कंट्री है। यहाँ पे आपको इसकी बाउंड्री लैटविया, बेलारूस, पोलैंड और रूस और स्वीडन से देखने को मिलेगी। इसकी कैपिटल विनियस है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं भूटान से। तो भूटान के यहाँ पर आप देख पा रहे हैं प्राइम मिनिस्टर शेरिंग तोबगे। तो शेरिंग तोबगे यहाँ पर वापस से इलेक्शन को जीते हैं और इनकी पार्टी का नाम है पीडीपी, यानी पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी इनकी पार्टी का नाम है। और यहाँ पर इन्होंने इलेक्शन को जीता है, शेरिंग तोबगे की पार्टी ने यहाँ पर इलेक्शन जीता है। भूटान की कैपिटल थिम्पू है। जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक यहाँ के राजा हैं और यहाँ पे जो करेंसी यूज होती है वो नगुल ट्रम है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये भूटान है। भूटान की कैपिटल क्या है? थिम्पू है। याद रखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। फ्रेंड्स हम बात करते हैं यहाँ पे फ्रांस की। तो फ्रांस के जो यहाँ पर नए प्राइम मिनिस्टर बने ये गैब्रियल अटल है। ये सबसे पहले गे प्राइम मिनिस्टर हैं and he will be the next prime minister of the country, has become the prime minister of country. ये 34 इयर्स की एज के हैं, सबसे यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर हैं। और इनकी जो यहाँ पर हम बात करें तो एलिजाबेथ बोर्न की जगह पर आए हैं। किन की जगह ली है? एलिजाबेथ बोर्न की जगह इन्होंने ली है, ठीक है। अभी तक ये एजुकेशन मिनिस्टर थे, अब यहाँ पर देश के प्रधानमंत्री बन गए हैं। फ्रांस की लोकेशन को देखें तो फ्रांस कहाँ पर आता है फ्रेंड्स? तो फ्रांस आता है यूरोप में आता है और यहाँ पर फ्रांस और इंग्लैंड के बीच में एक इंग्लिश चैनल आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। फ्रांस की कैपिटल पेरिस है, जहां पे यूनेस्को का हेडक्वार्टर भी है। एमेनुअल मैक्रोन यहाँ के President हैं। अभी वो 2024 के मुख्य अतिथि भी थे हमारे रिपब्लिक डे में, हमने उनको इनवाइट किया था। नेक्स्ट हम बात करेंगे ताइवान की। तो ताइवान में डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी के कैंडिडेट लाई चिंग ते ने यहाँ पे इलेक्शन को जीता है। ये अभी वाइस President थे, उपराष्ट्रपति थे और इन्होंने यहाँ पे President का इलेक्शन जीत लिया है। देखिए ताइवान की कैपिटल आप देखिए, ताइवान की कैपिटल ताइपे है, ओके। यहाँ पे करेंसी है न्यू ताइवान डॉलर। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं चाइना ताइवान के बीच में हमेशा कंफ्लिक्ट चलता रहता है। चाइना कहता है ये साउथ चाइना सी उसका है और इसकी वजह से जितने भी वहां के नेशन है, जितने भी वहां के देश हैं, उनके बीच में विवाद चलता रहता है चाइना और अदर कंट्रीज का। नेक्स्ट हम बात करेंगे फ्रेंड्स कोमोरोस के बारे में। तो कोमोरोस के नए President बने अजाली असोमोनी। क्या नाम है इनका? अजाली असोमानी। इन्होंने 63% वोट यहाँ पे प्राप्त किया है और he has become the fourth president of, of Comoros, ठीक है, यानी चौथी बार ये President बने हैं।
अजाली असोमानी ने 1999 में सत्ता संभाली थी। कोमोरोस कहां पर है मैं आपको दिखाता हूं लोकेशन। तो फ्रेंड्स आपने अफ्रीका कॉन्टिनेंट का मैप तो देखा है, अफ्रीका के आप ईस्ट तरफ देखेंगे तो मेडागास्कर है, मेडागास्कर के ऊपर आपको कोमोरोस देखने को मिलेगा, ऊपर सेशल्स देखने को मिलेगा। कोमोरोस की कैपिटल मोरोनी है, ठीक है, कोमोरोस की कैपिटल मोरोनी है। यहाँ की करेंसी है कोमोरियन फ्रैंक। क्या है? कोमोरियन फ्रैंक। इस क्लास की जो आपको Pdf है वो हमारे Studykar Application पर मिलेगी। Studykar Application को आप सभी डाउनलोड करिएगा। डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पे विशेष रूप से देखना है, ई बुक्स में आप जाएंगे, यहाँ पे Test Series भी बहुत अच्छी है, daily current affairs के यहाँ पे आपको Pdf मिलता है पूरी तरीके से फ्री। जब आप ई बुक सेक्शन में क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे टॉपिक वाइज current affairs का फोल्डर देखने को मिलेगा, आप वहां से Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे आप अगर monthly current affairs Hindi medium का पढ़ना चाहते हैं, इंग्लिश मीडियम का पढ़ना चाहते हैं तो आपको मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों मैराथन क्लास Pdf मिल जाएगी, ईयरली हाफ ईयरली की Pdf भी यहीं पर है। GK GS Hindi medium English medium में आपको सब्जेक्ट वाइज आपको ई बुक्स भी प्रोवाइड किया जा रहा है। जब आप Test Series में जाओगे तो Test Series में आपको यहाँ पे दो फैसिलिटीज है, एक मॉक टेस्ट है और एक यहाँ पे Monthly Current Affairs टेस्ट है। अगर आप month wise current affair test देना चाहते हैं तो यहाँ पे देंगे, और मॉक यानी आपका यहाँ पे रैंडम क्वेश्चंस आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ओके, तो ये जून मंथ की ई बुक है, आप इसे यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं हमारे Studykar Application से। Raja Gupta Current Affairs हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। इस प्रकार से आपकी रैंक भी आती है जब आप यहाँ पे टेस्ट देते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे फ्रेंड्स मलेशिया की, और मलेशिया के राजा यहाँ पे बने सुल्तान इब्राहिम। यहाँ पर आप देख रहे हैं सुल्तान इब्राहिम का जो रिलेशन है वो मलेशिया से है और ये मलेशिया के जोहोर स्टेट से बिलोंग करते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ का जो किंग होता है उसको यांग डी पर्टुअन एगोंग के नाम से जाना जाता है। मलेशिया में जो किंग का इलेक्शन होता है पांच साल में होता है। यहाँ पे आपको नौ शाही परिवार, नौ रॉयल फैमिली देखने को मिलेंगी और बारी बारी से उनका जो हर रॉयल फैमिली से राजा पांच पांच साल में बनाया जाता है। मलेशिया कहां पर देखने को मिलेगा आपको? अगर आपने इंडोनेशिया का देखा है जो कि साउथ ईस्ट में आता है, उसके ठीक ऊपर सिंगापुर है, उसके ठीक ऊपर आपको मलेशिया देखने को मिलेगा। मलेशिया की कैपिटल कुआलालंपुर है, यहाँ के प्राइम मिनिस्टर अनवर इब्राहिम है, यहाँ की करेंसी है मलेशियाई रिंगेट। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं यमन की। तो यमन के जो President, यहां पर हम बात करें यमन के राष्ट्रपति परिषद ने यहाँ पे नया प्राइम मिनिस्टर बनाया है और ये फॉरेन मिनिस्टर थे अहमद अवद बिन मुबारक। तो आप यहां पर देख पा रहे हैं ये नए प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं यमन के। और यमन कहां पे लोकेटेड है? तो गल्फ कंट्री में यमन आता है। आप यहां पे सऊदी अरब को देखें, Kuwait, Iraq, Qatar, UAE, Oman, यहां पर आपको यमन देखने को मिलेगा।
यमन की कैपिटल क्या है? तो सना इसकी कैपिटल है और अहमद अवद बिन मुबारक यहाँ के प्राइम मिनिस्टर है। ओके, यहाँ के राष्ट्रपति हैं रशद अल अमीमी अलीमी और करेंसी यमनी रियाल। नेक्स्ट हम बात करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये है एल सल्वाडोर के President नायाब बुकेले। नायाब बुकेले आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो नायाब बुकेले जो है अपने आप को बहुत ही कूल डिक्टेटर कहते हैं कि मैं बहुत ही कूल डिक्टेटर हूं। एल सल्वाडोर आपको कहां पे देखने को मिलेगा? तो ये नॉर्थ अमेरिका में आपको यहाँ पर, यहाँ देखिए ग्वाटेमाला या होंडुरस है, यहां पर आपको नीचे एल सल्वाडोर यहाँ पे देखने को आपको मिलेगा। एल सल्वाडोर की कैपिटल एल सल्वाडोर है, यहाँ के President नायाब बुकेले हैं। यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर यहाँ की करेंसी है। फिनलैंड की हम बात करते हैं तो फिनलैंड के President का भी इलेक्शन हुआ है और यहाँ पे जो पहले प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जीता है। ये है अलेक्जेंडर स्टब। अलेक्जेंडर स्टब की पार्टी का नाम है नेशनल कोलिशन पार्टी। और फिनलैंड की हम बात करें इसे लैंड ऑफ थाउजेंड लेक्स कहा जाता है, हजार झीलों की भूमि कहा जाता है। यहाँ फिनलैंड है, ऊपर स्वीडन आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पे नॉर्वे है। फिनलैंड की कैपिटल हेलसिंकी है। और फिनलैंड फ्रेंड्स आप यहाँ पर देखें तो फिनलैंड जो है स्वीडन, नॉर्वे, रूस के साथ भूमि को साझा करता है। आप यहाँ पे देख रहे हैं रशिया और यहाँ पर नॉर्वे, आप यहाँ पर देखें नॉर्वे और इसके साथ साथ स्वीडन, यहाँ पे तीन देशों के साथ इसकी बाउंड्री लगती है, नॉर्डिक कंट्री है। ओके दोस्तों, यहाँ पे फिनलैंड जो है ये थर्टी फर्स्ट नंबर का नाटो कंट्री है और थर्टी टू नंबर का नाटो कंट्री अभी स्वीडन बना है। कौन सा बना है? स्वीडन। आपको यहाँ पे नाटो के बारे में मैं बताऊं कि 1949 में नाटो की स्थापना हुई है उन्नीस सौ उनचास में, और यहाँ पे टोटल 32 कंट्रीज इंक्लूडेड है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पाकिस्तान की। तो मेरे पीछे आप पाकिस्तान के शहबाज शरीफ को देख रहे हैं, ये ट्वेंटी फोर्थ नंबर के प्राइम मिनिस्टर बने, दूसरी बार प्राइम मिनिस्टर बने। यहाँ के जो नेशनल असेंबली है, यहाँ की संसद को नेशनल असेंबली, यहाँ की पार्लियामेंट को नेशनल असेंबली कहते हैं। और यहाँ पे शहबाज शरीफ जो है पहले 2022 में पीएम बने तो वापस से यहाँ पे पीएम बन गए हैं। शहबाज शरीफ जो है ये पीएम नवाज शरीफ के छोटे भाई हैं शहबाज शरीफ। पाकिस्तान, पाकिस्तान आप यहाँ पे देख रहे हैं, पाकिस्तान यहाँ पर आप देख रहे हैं, पाकिस्तान की boundary Ladakh union territory, Jammu Kashmir, Punjab, Rajasthan और गांधीनगर, गुजरात से लगती है। पाकिस्तान की कैपिटल इस्लामाबाद है और आरिफ अल्वी यहाँ के President हैं और पाकिस्तानी करेंसी रुपया यहाँ की करेंसी मुद्रा है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फ्रेंड्स, मेरे पीछे हंगरी के नए यहाँ पे President बने तामास सुलियोक की। कैटलिन नोवाक की आप इमेज देख पा रहे हैं, फरवरी 2024 में इन्होंने पर्सनल निजी कारण की वजह से रेजिग्नेशन दे दिया है, इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। अब यहाँ पे तामास सुलियोक ये यहाँ के नए President बन गए हैं, नए राष्ट्रपति चुने हैं। हंगरी कहां पर आता है फ्रेंड्स? तो हंगरी आता है यूरोप में आता है।
इसकी कैपिटल बुडापेस्ट है और हंगरी स्लोवाकिया से सराउंडेड है, यूक्रेन से, रोमानिया से, सर्बिया से, क्रोएशिया से, स्लोवेनिया से और ऑस्ट्रिया से, ये चारों तरफ से सराउंडेड है। इसकी कैपिटल बुडापेस्ट आप याद रखिएगा। नेक्स्ट हम फ्रेंड्स बात करते हैं यहाँ पे वियतनाम की। ओके, तो वियतनाम के नए यहाँ पे President बन गए हैं और इनका नाम है टो लैम। क्या नाम है इनका? टो लैम इनका नाम है, ठीक है। तो टो लैम वियतनाम के नए President यहाँ पे बनाए गए हैं। और फ्रेंड्स आपको ये भी याद रखना है, वो वान थुओंग जो थे, इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दिया मार्च मंथ में। अब टो लैम यहाँ पे वियतनाम के नए President बन गए हैं। वियतनाम की लोकेशन देखें तो साउथ ईस्ट में आपको वियतनाम देखने को मिलेगा। यहाँ पे साउथ ईस्ट में आपको वियतनाम देखने को मिलेगा। इसकी बाउंड्री लाओस से लगती है, कंबोडिया से लगती है, ये आपको याद रखना है। और यहाँ पर हम बात करते हैं वियतनाम की कैपिटल, तो ये हनोई इसकी कैपिटल है और करेंसी यहाँ की डोंग है। क्या है करेंसी? डोंग है। फाम मिन चिन ये वियतनाम के प्राइम मिनिस्टर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फ्रेंड्स चाड की। तो चाड के जो है नए President बने, जो कि मिलिट्री डिक्टेटर रह चुके हैं और ये पहले इंटीरियम President थे महामत इदरिस डेबी। तो महामत इदरिस डेबी इटनो, इन्होंने प्रेसिडेंशियल इलेक्शन को जीता है और ये नए President यहाँ पे बन गए। चाड कहाँ पे देखने को मिलेगा आपको? तो चाड अफ्रीका कॉन्टिनेंट में आता है। चाड अफ्रीका कॉन्टिनेंट में आता है। इसकी कैपिटल एनजेमेना है, सीएफए फ्रैंक यहाँ की करेंसी है। राष्ट्रपति महामत इदरिस डेबी इटनो, इनका कार्यकाल सिक्स इयर्स का होगा। फिलिस्तीन, फिलिस्तीन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि फिलिस्तीन और इसराइल के बीच में लगातार संघर्ष चल रहा है। तो फिलिस्तीन के नए प्राइम मिनिस्टर कौन बने? ये है मोहम्मद मुस्तफ़ा। मोहम्मद मुस्तफ़ा फिलिस्तीन, he has become the new prime minister of फिलिस्तीन। और यहाँ पे राष्ट्रपति महमूद अब्बास ने इन्हें नया पीएम अपॉइंट किया है, ठीक है। मोहम्मद मुस्तफ़ा से पहले मोहम्मद सताये फिलिस्तीन के प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है। गाजा पट्टी में लगातार इसराइल का यहाँ पे वॉर यहाँ पे हो रहा है और फिलिस्तीनियों पे लगातार हमलों की वजह से पीएम पद से इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। फिलिस्तीन कहां पर देखने को मिलेगा? तो आप यहाँ पे इजराइल की लोकेशन देख रहे हैं और यहाँ पे गाजा है। यहां पर आप देखिए ये जो हिस्सा ये फिलिस्तीन का है और यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल रामल्ला है, लेकिन ये कहते हैं कि हमारी जो कैपिटल है वो जेरूसलम है, जो कि लिमिटेड रिकॉग्नाइजेशन इसको मिलता है। महमूद अब्बास यहाँ के President है, ठीक है। पाकिस्तान में अभी यहाँ पे प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुआ है। पाकिस्तान के नए President बने आसिफ अली जरदारी। ये पाकिस्तान के नए यहाँ पे राष्ट्रपति बने, फोर्टीन्थ नंबर के राष्ट्रपति बने हैं आसिफ अली जरदारी। आरिफ अलवी के प्लेस पर आए हैं। He has replaced Arif Alvi.
व्लादिमीर पुतिन यहाँ पे लगातार अपने शासन जो है, इनके जो इनका टेन्योर है उसको बढ़ाते जा रहे हैं और ये पांचवी बार देश के राष्ट्रपति का चुनाव जीता इन्होंने। 2000 में पहली बार रशिया के President थे और अब यहाँ पर पांचवी बार इलेक्शन जीता है व्लादिमीर पुतिन। रशिया आपको पता है कि एरिया वाइज दुनिया का सबसे बड़ा, एरिया वाइज सबसे बड़ा देश रशिया है और इसकी कैपिटल मॉस्को है। मिखाइल मिशुस्तिन यहाँ के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं, आपको ये भी याद रखना है। करेंसी यहाँ की रूबल है। यहाँ के पार्लियामेंट का नाम ड्यूमा है। क्या नाम है? ड्यूमा नाम है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट यहाँ पे हम बात कर रहे हैं मिखाइल मिशुस्टिन की, जो कि देश के प्रधानमंत्री बने, रशिया के President बने, वापस इनको अपॉइंट किया गया है। मिखाइल 2020 में पहली बार प्रधानमंत्री का पद इन्होंने संभाला था, अब वापस से प्रधानमंत्री बने हैं। बहुत अच्छे से सुनते चलिए क्योंकि लास्ट में आपका यहाँ पे टेस्ट होगा, तो टेस्ट के लिए आप सभी तैयार रहिएगा। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य यानी कि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो, इनकी पहली महिला प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो इनकी पहली महिला prime minister Judith Suminwa Tuluka. She has become the first female prime minister of Democratic Republic of Congo. मैंने आपको शुरू में पढ़ाया था कि फेलिक्स त्शिसेकेदी रिपब्लिक कांगो के President अपॉइंट हुए हैं। अब यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर भी यहाँ पे देख सकते हैं आप। तो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो ठीक मिडिल ऑफ अफ्रीका पे लोकेटेड है। इसकी कैपिटल किंशासा है। फेलिक्स त्शिसेकेदी President है। कांगो फ्रैंक यहाँ की करेंसी है। ओके, हम बात करते हैं स्लोवाकिया की। तो आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं स्लोवाकिया में पीटर पेलेग्रिनी ने यहाँ पे इलेक्शन को जीत, जीता है और यहाँ पे पीटर पेलेग्रिनी ये देश के नए राष्ट्रपति यहाँ पे बन चुके हैं, स्लोवाकिया के राष्ट्रपति बने। स्लोवाकिया कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा? तो स्लोवाकिया फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं यूरोप में देखने को मिलेगा। इसकी बाउंड्री यूक्रेन से भी लग रही, पोलैंड से लग रही, चेक रिपब्लिक, ऑस्ट्रिया, हंगरी से इसकी लग रही बाउंड्री। और ब्रातिस्लावा यहाँ की कैपिटल है। रॉबर्ट फीको यहाँ के प्राइम मिनिस्टर है। करेंसी है यहाँ पे यूरो। अब यहाँ पे हम बात करते हैं स्कॉटलैंड की। तो स्कॉटलैंड के पहले प्राइम मिनिस्टर, प्रथम मंत्री जिसे हम प्रधानमंत्री भी कहते हैं, ठीक है, तो जॉन स्वेनी यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, John Swinney, John Swinney Scottish National Party के प्रमुख है और ये यहाँ पे स्कॉटलैंड के प्रथम मंत्री बने हैं। प्रथम मंत्री स्कॉटिश सरकार का प्रमुख होता है, ठीक है। स्कॉटलैंड आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? तो मैंने आपको चार कंट्री बताई थी जो यूके में आती है। इंग्लैंड के ठीक ऊपर स्कॉटलैंड है, यहाँ पे वेल्स है, यहाँ पे नॉर्दर्न आयरलैंड है। ओके, तो स्कॉटलैंड जो है यूनाइटेड किंगडम का ही एक हिस्सा है। स्कॉटलैंड की कैपिटल एडिनबर्ग है। यहाँ की जो करेंसी है वो है पाउंड स्टर्लिंग। सिंगापुर के प्राइम मिनिस्टर आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ठीक है, तो सिंगापुर के जो नए प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे बने हैं, नए प्रधानमंत्री बने हैं, तो यहाँ पे ली सी, ली सी लुंग बने, ठीक है। सिंगापुर के प्रधानमंत्री ठीक है, ली सिन लुंग बने हैं वो, आ, माफ कीजिएगा, ली सिन ने इस्तीफा दिया है, वोंग यहाँ पे बने हैं, ठीक है, वोंग, ठीक है, लो, इनका पूरा जो नाम है वो है लॉरेंस वोंग, लॉरेंस वोंग, इन्होंने तो रिजाइन किया है, लॉरेंस वोंग इसका सही आंसर हो जाएगा, लॉरेंस वोंग। तो ये यहाँ के नए प्राइम मिनिस्टर है और सिंगापुर के ली सिन लुंग ने इस्तीफा दिया है। तो यहाँ पे वोंग यहाँ के नए प्रधानमंत्री अपॉइंट किए गए हैं। सिंगापुर कहाँ पर है? तो लोकेशन में मैंने आपको इंडोनेशिया दिखाया था, इंडोनेशिया के ऊपर, इंडोनेशिया के ऊपर सिंगापुर और सिंगापुर के ऊपर मलेशिया है। सिंगापुर की कैपिटल सिंगापुर है, थर्मन शनमुगरत्नम यहाँ के President हैं। कुवैत के प्राइम मिनिस्टर को आइए मैं दिखाता हूं, कुवैत के प्राइम मिनिस्टर से मैं आपको मिलाता हूं। तो इनका नाम है अहमद अब्दुल्ला अल अहमद अल सबा, ये कुवैत के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं। इनके अपॉइंटमेंट किए कुवैत के आमिर शेख मिशाल अल अहमद अल जबर अल सबा के द्वारा इनकी अपॉइंटमेंट की गई है। कुवैत कहां पे देखने को मिलेगा? तो गल्फ कंट्री का हिस्सा है कुवैत, ये सऊदी अरब है। आप यहाँ पर कुवैत देख रहे हैं, छोटा सा कंट्री, इसकी बाउंड्री इराक से लग रही है और इधर सऊदी अरब से लग रही है, ठीक है। कुवैत की कैपिटल क्या है? कुवैत सिटी है और यहाँ पे जो करेंसी यूज होती है वो कुवैती दिनार है। ओके नेक्स्ट, तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने पूरी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट को कवर कर लिया है, जो कि सिक्स मंथ्स की जनवरी से लेकर जून तक पीएम एंड President को कवर किया है। बहुत अच्छे से आपने इस क्लास को पढ़ा। अब आपका टेस्ट होने वाला है, चूंकि आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है, अब आपका मैं टेस्ट लेने वाला हूं 42 क्वेश्चंस का। तो सभी रेडी हो जाइए, यहां पे सभी जवाब दीजिए। आपने बहुत अच्छे से पढ़ा, पहले मैंने कहा था मैं आपको पहले थ्योरी पढ़ाऊंगा, फिर मैं आपको इससे रिलेटेड एमसीक्यू कराऊंगा। तो अब एमसीक्यू कराने का समय हो गया है, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर ये रहा, सिरिल रामाफोसा किस देश के नए राष्ट्रपति बने, किस देश के President बने? तो आपको पढ़ाया मैंने, साउथ अफ्रीका के दूसरी बार राष्ट्रपति बने हैं सिरिल रामाफोसा, साउथ अफ्रीका इसका सही आंसर होगा। क्लाउडिया शिनबॉम किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई हैं? Claudia Sheinbaum has been elected the first female president of which one of the following country? तो मेक्सिको इसका सही आंसर हो जाएगा, मेक्सिको की राष्ट्रपति बनी क्लाउडिया शिनबॉम, ठीक है। हल्ला टॉमस डॉटर किस देश की राष्ट्रपति बनी है? Halla Tomasdottir has become the president of which one of the following country? तो आइसलैंड की बनी है, मैंने आपको बताया था आइसलैंड की बनी। डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के राष्ट्रपति कौन चुने गए? Who has been elected the president of Democratic Republic of Congo? तो ये बने फेलिक्स सेसिकेदी, फेलिक्स सेसिकेदी। शेख हसीना किस देश की लगातार चौथी बार प्राइम मिनिस्टर बनी? तो लगातार चौथी बार प्राइम मिनिस्टर बांग्लादेश की बनी है, ठीक है, लगातार चौथी बार प्राइम मिनिस्टर बांग्लादेश की बनी।
गीतानस नौसेदा किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो गीतानस नौसेदा ये बने हैं लिथुनिया के President, लिथुनिया के राष्ट्रपति बने। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, बढ़िया से लगाते जाइए। शेरिंग टोबगे किस देश के नए प्रधानमंत्री हैं? तो शेरिंग टोबगे भूटान के नए प्रधानमंत्री हैं। किस देश के हैं? भूटान इसका सही आंसर होगा। गैब्रियल अटल किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो गैब्रियल अटल जो है फ्रांस के नए प्रधानमंत्री बने हैं, सबसे युवा प्रधानमंत्री हैं, चौंतीस साल की एज में बने हैं और ये सबसे पहले गे प्रधानमंत्री जो एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। लाई चिंगते किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो लाई चिंगते ये ताइवान के President बने, ताइवान के President बने। बर्नार्डो एरोवेलो किस देश के राष्ट्रपति बने? Bernardo Arevalo has become the president of which one of the following country? तो ग्वाटेमाला के राष्ट्रपति बने बर्नार्डो एरोवेलो। फ्रेडरिक एस्क किस देश के राजा बने? Frederick X has become the king of which one of the following country? तो डेनमार्क के राजा हैं फ्रेडरिक एक्स। अजाली असोमोनी किस देश के राष्ट्रपति हैं? Azali Assoumani has become the president of which one of the following country? तो कोमोरोस इसका सही आंसर हो जाएगा, कोमोरोस के राष्ट्रपति हैं। सुल्तान इब्राहिम किस देश के राजा हैं? Sultan Ibrahim has become the king of which one of the following country? तो मलेशिया के राजा हैं सुल्तान इब्राहिम। यहाँ पे नौ रॉयल फैमिली है और यहाँ पे बारी बारी से हर पांच साल के लिए यहाँ का राजा चुना जाता है। अहमद अवद बिन मुबारक किस देश के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं? तो अभी आपको पढ़ाया मैंने, ये यमन इसका सही आंसर हो जाएगा। ये यमन के यहाँ पर नए प्रधानमंत्री बने हैं, यमन इसका सही आंसर हो जाएगा। ओके, नयाब बुकेले किस देश के राष्ट्रपति बने? अपने आप को कूलेस्ट डिक्टेटर कहते हैं Nayib Bukele has become the president of which country? तो ये बने हैं एल सल्वाडोर, आपको पढ़ाया है। नामीबिया के नए राष्ट्रपति कौन बने? Who has become the president of Namibia? तो नामीबिया के President है नगोलो मबुम्बा। कौन है? नगोलो मबुम्बा। अलेक्जेंडर स्टब किस देश के President है? Alexander Stubb has become the president of which one of the country? Thousands lake, हजार झीलों की भूमि फिनलैंड है, फिनलैंड के राष्ट्रपति बने। पाकिस्तान के चौबीसवें प्रधानमंत्री कौन है? तो पाकिस्तान के twenty fourth prime minister Shehbaz Sharif हैं और नवाज शरीफ के छोटे भाई हैं शहबाज शरीफ, दूसरी बार प्राइम मिनिस्टर बने हैं। फेलिटी टेओ किस देश के पीएम बने? Feleti Teo has become the new PM of which one of the following country? तो तुवालू के यहां पे नए प्राइम मिनिस्टर बने फेलिटी टेओ। क्या इसका आंसर? तुवालू। तामस सुलियोक किस देश के नए President बने हैं? तो Tamas Sulyok has become the president of which one of the following country? Hungary के President बने हैं तामस सुलियोक।
टो लैम किस देश के राष्ट्रपति बने? To Lam has become the president of which one of the following country? तो वियतनाम के यहां पर इसका सही आंसर हो जाएगा, टो लैम यहां के राष्ट्रपति बने। मोहम्मद इदरीस डेबी किस देश के राष्ट्रपति बने? तो ये डिक्टेटर हैं मोहम्मद इदरीस डेबी। आप मुझे बताना कि आपने 40 क्वेश्चन में कितना स्कोर किया, ईमानदारी से बताना कमेंट बॉक्स पर, ठीक है। तो चाड इसका सही आंसर हो जाएगा, चाड देश के राष्ट्रपति बने मोहम्मद इदरीस डेबी। फिलिस्तीन के नए प्राइम मिनिस्टर कौन बने? तो फिलिस्तीन के नए प्राइम मिनिस्टर हैं मोहम्मद मुस्तफा, मोहम्मद मुस्तफा। सरदार रमेश सिंह अरोड़ा किस देश में पहले सिख सिख मंत्री बने, सिख मिनिस्टर बने? तो ये पाकिस्तान इसका सही आंसर हो जाएगा, पाकिस्तान के पहले सिख मिनिस्टर बने। पाकिस्तान के 14 नंबर के राष्ट्रपति कौन है? तो पाकिस्तान के फोर्टीन्थ President कौन है? ये है आसिफ अली जरदारी, आसिफ अली जरदारी, ठीक है। व्लादिमीर पुतिन कौन सी बार रूस के राष्ट्रपति बने? तो व्लादिमीर पुतिन यहाँ पे पांचवी बार, फिफ्थ टाइम राष्ट्रपति बने हैं। विलियम लाई चिंगते ने किस देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? तो विलियम लाई चिंगते ने ताइवान के President के रूप में यहाँ पे यहाँ पे शपथ ली है। मुझे पता है आपको खूब मजा आ रहा होगा क्योंकि आपने तो पहले शुरू में पढ़ लिया, अब सारे क्वेश्चन आपके सही हो रहे होंगे। साइमन हैरिस किस देश के प्राइम मिनिस्टर बने? तो साइमन हैरिस ये आयरलैंड के प्राइम मिनिस्टर हैं। किसके हैं? आयरलैंड के प्राइम मिनिस्टर हैं। लुइस मॉन्टेनिग्रो किस देश के प्रधानमंत्री हैं? तो लुइस मॉन्टेनिग्रो पुर्तगाल के प्राइम मिनिस्टर हैं। कहाँ के हैं? पुर्तगाल इसका सही आंसर है। अल्लाह हलीना किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो चाड इसका सही आंसर हो जाएगा, चाड इसका सही आंसर होगा। मिखाइल मिशुस्टिन किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो रशिया का, रशिया के नए प्रधानमंत्री वापस से बने, 2020 में भी थे, वापस से बने। बसीरो डियोमाए फे किस देश के राष्ट्रपति बने? तो बसीरो डियोमाए ये हैं सेनेगल के President. किसके President है? सेनेगल के। जूडिथ सुमिनवा तुलुका किस देश की महिला प्रधानमंत्री बनी है? तो ये कहां की बनी है? Congo, Democratic Republic of Congo. Peter Pellegrini किस देश के President बने हैं? तो पीटर पेलेग्रिनी ये बने हैं स्लोवाकिया के यहां पर President बने, ठीक है। जॉन सोइनी किस देश के पहले प्रथम मंत्री बने हैं? तो जॉन सोइनी स्कॉटलैंड के प्रथम मंत्री बने। लॉरेंस वोंग किस देश के प्रधानमंत्री बने? तो लॉरेंस वोंग मैंने आपको भी पढ़ाया है, लॉरेंस वोंग जो है सिंगापुर के नए प्रधानमंत्री बने। अहमद अब्दुल्ला अहमद अल सबा किस देश के प्राइम मिनिस्टर बने हैं? तो ये कुवैत के प्राइम मिनिस्टर बने, कुवैत इसका सही आंसर है। बजरनी बेनिक्सन किस देश के प्राइम मिनिस्टर है? तो बजरनी बेनिक्सन आइसलैंड के प्राइम मिनिस्टर है। इशाक डार किस देश के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं? तो इशाक डार जो है यहां पर आपसे पूछा जा रहा है किस देश के हाल ही में डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बने हैं, तो यहां पर पाकिस्तान के इशाक डार ये उप प्रधानमंत्री बने, ठीक है। जेरेमिया मानले देश के प्रधानमंत्री के रूप में अपॉइंट किए गए हैं। जेरेमिया मानले तो ये कहाँ के? सोलोमन आइलैंड के। कहाँ के? सोलोमन आइलैंड के। व्लादिमीर पुतिन कौन सी बार रूस के राष्ट्रपति की पद शपथ ली उन्होंने? पांचवी बार, फिफ्थ टाइम ये राष्ट्रपति बने। जोस राउल मुलिनो किस देश के President बने हैं? तो Jose Raul Mulino has become the president of Panama for the, यहाँ पे for the president of Panama, Panama के President बने। तो कैसी लगी आप सभी को क्लास, कमेंट बॉक्स पे जरूर बताइएगा। एक क्वेश्चन और है कि स्टार्मर किस देश के नए प्रधानमंत्री बने? तो अभी आपको रिसेंटली पढ़ाया, ब्रिटेन इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस क्लास की Pdf आपको Studykar Application पर मिल जाएगी। Studykar Application को आप सभी डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ पर ई बुक सेक्शन में जाइएगा, टॉपिक वाइज current affairs की Pdf यहाँ लिखी, यहाँ पे डाउनलोड करिएगा। Monthly current affairs Hindi English medium में आपको यहाँ पे मिलेगी। मैराथन क्लास Pdf आपको यहाँ पे, ईयरली और हाफ ईयरली Pdf आपको यहाँ पे मिलेगी। जीके जीएस की हिंदी इंग्लिश मीडियम की बुक आपको यहाँ पे मिलेगी। और फ्रेंड्स यहाँ पे Test Series में जाइएगा तो Test Series में आपको Monthly Current Affairs का हर मंथ का टेस्ट है और मॉक टेस्ट है। आप हर महीने का मॉक टेस्ट यहाँ पे लगा सकते हैं। ये जून मंथ की ई बुक है जो आप डाउनलोड कर सकते हैं। Raja Gupta current affair Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। और चैनल पर पहली बार आ रहा है, आपको लगता है कि हमारी मेहनत अच्छी है, हम अच्छी मेहनत कर रहे हैं, तो don't forget to subscribe, like, share and comment your favourite channel Raja Gupta current affairs. तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।